Hello guys, welcome back to our channel. तो BA Study पर आपका फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर BA के सभी सब्जेक्ट के Syllabus को कंप्लीट करा रहे हैं। ऐसे ही मैं आ चुका हूँ आपके लिए BA के फ़र्स्ट Semester के Economics का यूनिट थर्ड लेकर, जो कि हमारा पार्ट थर्ड होने वाला है। जैसा कि आप सब जानते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और वो हमारे Channel पर अपलोड भी हो चुका है। जिसने वो वीडियोस नहीं देखी है वो हमारे Channel पर विजिट कर कर देख सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी की और जानते हैं आज की वीडियो में हमें क्या बात करनी है। तो जैसे कि हमारा ये पार्ट थर्ड होने वाला है, है ना। अब BA के फ़र्स्ट Semester के Economics के यूनिट थ्री में हमको सप्लाई से रिलेटेड बात करनी है, सप्लाई को समझना है। यूनिट टू में हमने डिमांड को समझा था, यूनिट थ्री में हमको सप्लाई को समझना है। तो देखिए पार्ट वन और टू में हमने सप्लाई से रिलेटेड बहुत सारी बातें की, जैसे कि जाना सप्लाई होती क्या है। तो एक बार रिकॉल कर लेते हैं सप्लाई होती क्या है। तो सप्लाई क्या होती है, जब कोई भी प्रोड्यूसर एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, एक समय पे कितना माल बेचने के लिए ऑफर कर रहा है, वही हमारी सप्लाई कहलाती है। अब ये सप्लाई दो प्रकार की होती है, दो टाइप्स की होती है, इंडिविजुअल सप्लाई, मार्केट सप्लाई। इसी तरीके से जब हम एक प्रोड्यूसर या एक फर्म की बात करते हैं तो वो हमारी इंडिविजुअल सप्लाई कहलाती है। और यही हम क्या करते हैं, जब एक से ज्यादा फर्म की बात करते हैं, दो या दो से ज्यादा फर्म की बात करते हैं, तो वो हमारी मार्केट सप्लाई कहलाती है। इसी तरीके से सप्लाई के बारे में तो जान लिया। फिर हमने लॉ ऑफ सप्लाई को समझा। लॉ ऑफ सप्लाई क्या बताता है हमको? लॉ ऑफ सप्लाई ये बताता है जैसे ही हमारा प्राइस ऑफ द कमोडिटी बढ़ता है, यानी किसी भी कमोडिटी का प्राइस बढ़ेगा तो हम अपनी सप्लाई को भी बढ़ा देंगे, क्योंकि हमने ये जाना था कि एज अ प्रोड्यूसर हम सप्लाई को पढ़ते हैं और हम प्रोड्यूसर के अगर मीडियम से देखा जाए तो हम क्या देखते हैं, हम सोचते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हमारा प्रॉफिट हो। तो जैसे ही किसी भी सामान का प्राइस बढ़ता है तो हम सोचते हैं कि सप्लाई ज्यादा हो, यानी कि अपने माल बेचने के लिए ऑफर ज्यादा करेंगे क्योंकि हमारा प्रॉफिट हो। तो इस तरीके से लॉ ऑफ सप्लाई क्या बताता है, डायरेक्ट रिलेशनशिप बताता है। जैसे ही प्राइस बढ़ेगा किसी भी सामान का, किसी भी कमोडिटी का, हम सप्लाई बढ़ा देंगे। ठीक है, इतना हमने लॉ ऑफ सप्लाई को समझ लिया था। अब मैं आज ये क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आज की वीडियो में हमको सप्लाई शेड्यूल बात करनी है, इसी के साथ कुछ एक्सेप्शंस को समझना है जो हमारे लॉ ऑफ सप्लाई के होते हैं। यानी कि ऐसी कुछ कंडीशंस होती हैं जहां पर हमारा लॉ ऑफ सप्लाई वर्क नहीं करता, तो उनके बारे में भी आज ही बात करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं सप्लाई शेड्यूल क्या होता है। तो देखिए सप्लाई शेड्यूल मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि ये हमारी टेबुलर फॉर्मेट में होती है, टेबुलर स्टेटमेंट होती है। तो देखिए it is a tabular statement showing various quantities of a commodity being supplied at various level of price. देखिए अलग-अलग लेवल ऑफ प्राइस पे, यानी कि जब हमारी किसी भी कमोडिटी का अलग-अलग प्राइस होता है तो अलग-अलग क्वांटिटी सप्लाई भी होती है। जैसा कि अभी डिस्कस किया था कि अलग प्राइस ऑफ पॉइंट पे हमारे अलग-अलग सप्लाई की जाती है। जैसे कि अगर हमारा प्राइस टेन है तो सप्लाई हंड्रेड है, यही अगर प्राइस चेंज होगा ट्वेंटी हो जाएगा तो यहाँ सप्लाई भी चेंज हो जाएगी, यहाँ पर टू हंड्रेड हो जाएगी। यहाँ पर आपने क्या देखा कि अलग-अलग प्राइस ऑफ, अलग-अलग प्राइस ऑफ पॉइंट पे हमारी सप्लाई भी अलग-अलग होती है। इसी को जब हम एक टेबल की फॉर्मेट में शो करते हैं वही हमारा सप्लाई शेड्यूल होता है। अब सप्लाई शेड्यूल दो तरीके का होता है, दो टाइप्स का होता है। एक हमारा होता है इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल और एक हमारा होता है मार्केट सप्लाई शेड्यूल।
इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल मुझे पता है आप समझ गए होंगे। जब हम इंडिविजुअल की बात करते हैं, यानी कि एक फर्म की बात करते हैं, एक फर्म के अलग-अलग प्राइस ऑफ पॉइंट पे अलग-अलग सप्लाई जब होती है, उसको जब हम टेबल की फॉर्मेट में दिखाते हैं तो वो हमारा इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल होता है। यही बात करें हम जब एक से ज्यादा फर्म की सप्लाई शेड्यूल की बात करते हैं, यानी कि एक से ज्यादा फर्म के जब प्राइस अलग-अलग प्राइस पॉइंट पे अलग-अलग सप्लाई होती है, उसको जब हम टेबल की फॉर्मेट में दिखाते हैं तो वो हमारा मार्केट सप्लाई शेड्यूल होता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए प्राइस हमारा 10 है और ये 20। यहाँ एक फर्म की बात कर रहे हैं सप्लाई ए 50 70, यहाँ पर बी की बात कर रहे हैं सप्लाई दूसरे वाले फर्म की 60 80। जब इनको ऐड करके सप्लाई ए बी यानी कि मार्केट सप्लाई दिखाते हैं तो देखिए 110 115, तो इसको जब हम टेबल की फॉर्मेट में दिखाते हैं तो ये हमारा मार्केट सप्लाई शेड्यूल बन जाता है। उम्मीद करता हूं आपको कि सप्लाई शेड्यूल अच्छे से क्लियर हुआ होगा। यानी कि क्या होता है, जब हम टेबल की फॉर्मेट में अलग-अलग प्राइस ऑफ पॉइंट पे अलग-अलग सप्लाई को शो करते हैं, वही हमारा सप्लाई शेड्यूल कहलाता है। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर हमारे जैसे कि क्वांटिटी सप्लाई अलग-अलग थी, यहाँ पर भी अलग-अलग थी। अब बात करते हैं सप्लाई कर्व की। अब सप्लाई कर्व क्या होता है, जब हम सप्लाई शेड्यूल को ग्राफिकल रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि ग्राफिकल फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो हमारा सप्लाई कर्व बन जाता है। ठीक है, it is a graphical representation of a supply schedule, यानी कि सप्लाई शेड्यूल का ही, यानी कि जो हमने टेबल ए बनाया, इनको जब हम ग्राफ पर प्लॉट करते हैं वही हमारा सप्लाई कर्व बन जाता है। अब जैसे कि यहाँ पर तो दो तरीके के सप्लाई शेड्यूल थे, एक इंडिविजुअल एक मार्केट। इसी तरीके से हमारे सप्लाई कर्व भी दो तरीके के होते हैं, एक इंडिविजुअल एक मार्केट। यानी कि इंडिविजुअल सप्लाई कर्व कैसे, जब हम एक फर्म के सप्लाई शेड्यूल को हम ग्राफ पर प्लॉट करेंगे तो वो हमारा इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल सप्लाई कर्व। इसी तरीके से जब हम मार्केट सप्लाई शेड्यूल को कर्व पर शो करेंगे तो वो हमारा मार्केट सप्लाई कर्व हो जाएगा। तो ये उम्मीद करता हूं अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ पर जैसे कि मैंने एक एग्जांपल भी लेकर बता रखा है, जैसे कि ये हमारा इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल था, इसको मैंने कर्व पर शो कर दिया, जैसे कि इसका ग्राफ बना दिया। देखिए 10 पर 100, 10 पर 100, 20 पर 200, 20 पर 200, तो ये ऐसे बन गया। अब इसी तरीके से एक और बात जान लेते हैं जो हमारी सप्लाई कर्व से रिलेटेड है। देखिए जो हमारा ये होता है, मान लेते हैं ये तो हमारा इंडिविजुअल सप्लाई शेड्यूल है। जो हमारा मार्केट सप्लाई शेड्यूल होता है वो हल्का सा फ्लैटर होता है। अब वो फ्लैटर क्यों होता है? क्योंकि फ्लैटर इसलिए होता है क्योंकि इसका जो प्रोपोर्शनेट चेंज है ना, यहाँ पर देखिए चेंज जो आता है, ठीक है, वो ज्यादा आता है मार्केट, हमारे मार्केट सप्लाई शेड्यूल का। समझ में आया? यहाँ पर कितना, यहाँ पर तो कम आता है लेकिन इसमें ज्यादा आता है। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि इसलिए इसका जो कर्व होता है ये फ्लैटर है। ये खाली बेसिक इंफॉर्मेशन है, बस आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं यहीं पर एक्सेप्शंस की, कौन-कौन से एक्सेप्शंस होते हैं जहां पर हमारा लॉ ऑफ सप्लाई काम नहीं करता। जैसे कि लॉ ऑफ सप्लाई क्या है, जैसे कि एक और बार बत-, बता देता हूं, जैसे कि प्राइस बढ़ेगा किसी भी कमोडिटी का तो सप्लाई भी बढ़ेगा।
ऐसे ही होता है, लेकिन इन कुछ कंडीशंस में ऐसा नहीं होता। तो क्यों नहीं होता, कैसे नहीं होता, वो सारी बातें करते हैं। सबसे पहले लेते हैं हम फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, यानी फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस में हमारा लॉ ऑफ सप्लाई काम नहीं करता। वो कैसे? मान लेते हैं हमारे पास कोई भी प्रोडक्ट है, मान लेते हैं ये मार्कर है, मार्कर ले लेते हैं। अभी एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल अब अभी हमारा क्या है, ये मार्कर 500 का है अभी फिलहाल, एग्जाम्पल है इसलिए। अब मान लेते हैं कि 500 का है। अब बाद में जाकर ये कितने का होने वाला है, हमारे को कुछ कहीं से पता चला ये सिर्फ 200 का ही बिकेगा, इससे ज्यादा का नहीं बिकेगा। तो यहाँ पर क्या पता चला, ये हमारे फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस है कि यहाँ पर आगे जाने के बाद ये क्या बिकेगा, सिर्फ 200 का ही बिकेगा, उससे ज्यादा नहीं बिकने वाला। तो यहाँ पर क्या करूंगा मैं, जल्दी जल्दी इसको सप्लाई बढ़ा दूंगा, इसकी बेचने की कोशिश करूंगा। क्यों बेचने की कोशिश करूंगा? क्योंकि देखो अगर ये यहाँ पर 300 का भी हो जाता है, मान लेता हूं मैं 300 में भी इसकी सप्लाई को बढ़ा दूंगा। क्यों बढ़ा दूंगा? क्योंकि मुझे पता है फ्यूचर में ये 200 का भी नहीं बिकेगा, तो मैं ज्यादा से ज्यादा इसको बेचने की कोशिश करूंगा कम कीमत में भी, यानी कि प्राइस यहां पर कम हो गया, ठीक है, प्राइस कम हो गया इसका, 300 में भी हो गया मान लेते हैं, फिर भी मैं इसकी सप्लाई को बढ़ा दूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे को पता है आगे जाकर ये 200 का भी नहीं बिकेगा, तो इसलिए मैं अभी बढ़ा दूंगा। देखिए यहां पर ये गलत हो गया, ये तो हमारा लॉ ऑफ सप्लाई बताता नहीं है, लेकिन यहाँ पर ये हो रहा है, तो यहाँ पर लॉ ऑफ सप्लाई काम नहीं कर रहा। उम्मीद करता हूं आपको फ्यूचर एक्सपेक्टेशन अच्छे से समझ में आया होगा। वही बात करते हैं हम, अगर हम एग्रीकल्चरल गुड्स की, तो एग्रीकल्चरल गुड्स यहाँ पर लॉ ऑफ सप्लाई इसलिए वर्क नहीं करता क्योंकि ये जो एग्रीकल्चरल गुड्स होते हैं वो हमारी क्लाइमेटिक कंडीशन पर डिपेंड करते हैं। यानी कि अब ऐसा तो नहीं है रॉ मटेरियल जहां से जितना भी लाए और आपने लगा दिया और हमारा फाइनल प्रोडक्ट हमारे ऊपर डिपेंड करता है कितना बनाना है। यहां पर जो हमारा, हमारे एग्रीकल्चरल गुड्स होते हैं तो वो हमें नहीं पता कितनी सप्लाई होगी, क्योंकि वो तो क्लाइमेटिक कंडीशन पर डिपेंड करती है। सॉइल कैसी है, है ना, बारिश हो रही है या नहीं हो रही, उन सब पे ही तो डिपेंड है। तो यानी कि यहाँ पर हमारे सप्लाई कंट्रोल में नहीं होती, तो यहाँ पर हम बढ़ा या कम कर, कम तो कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि जब हमारे वो कंट्रोल में ही नहीं है तो हम किस तरीके से क-, उसको कम या ज्यादा कर सकते हैं। तो ये पूरी तरीके से क्लाइमेटिक कंडीशंस पर डिपेंड होता है, इसलिए यहाँ पर लॉ ऑफ सप्लाई वर्क नहीं करता। ठीक है, अब बात करते हैं पेरिशेबल गुड्स। पेरिशेबल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो आने वाले समय में कुछ ही पीरियड बाद वो खराब हो जाते हैं, जैसे कि हमारे सब वो सब्जियां और हमारे फल वगैरह। तो ये सब हमको पता है कि एक दो दिन चलेंगे, आगे जाकर ये क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, ऐसे ही चीजों को हम पेरिशेबल गुड्स बोलते हैं। अब यहाँ पर भी लॉ ऑफ सप्लाई वर्क नहीं करती। वो क्यों नहीं करती? अब देखिए, मान लेते हैं अगर यहाँ पर कोई भी सेलर है, फ्रूट सेलर है, है ना, वो फ्रूट बेचता है, फ्रूट बेचता है, उसको पता है कल उसके फ्रूट क्या हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे, तो वो आज उनको होल्ड नहीं कर सकता, तो आज ही उनको वो बेचने की कोशिश करेगा। मान लेते हैं जब अगर आप देखेंगे तो वो आज ही बेचने की कोशिश करेगा। मान लेते हैं वो दिन में पचास रुपए किलो बेच रहा था, जो भी बेच रहा था, ठीक है, पचास रुपए किलो बेच रहा था। अब वो रात को भी क्या करेगा, रात को भी उसको पता है कि मैं ये कल तो बेच ही नहीं सकता, तो रात में वो क्या करेगा, फोर्टी पर केजी भी बेचने लग जाएगा, है ना, बेचने लग जाएगा और सप्लाई कम नहीं करेगा। वो ये नहीं चाहेगा कि मैं अब से, से ऑफर नहीं कर रहा, यानी कि कम बेचना नहीं चाहेगा, वो जब भी ज्यादा ही बेचना चाहेगा, क्योंकि कल उसके वो जो फल हैं वो खराब हो जाएंगे। तो यहां पर भी क्या हुआ, देखिए यहां पर हमारा प्राइस कम हो गया लेकिन सप्लाई उतनी की उतनी ही रही, ठीक है, वो ज्यादा से ज्यादा बेचने की कोशिश करेगा, तो यहां पर भी हमारा लॉ ऑफ सप्लाई काम नहीं करा, ठीक है। अब इसी तरीके से रेयर आर्टिकल्स, रेयर आर्टिकल्स होती हैं जो रेयर में चीजें होती हैं, जो एक या दो होती हैं बस, इससे ज्यादा नहीं। तो यहां पर तो प्राइस चाहे जितना भी बढ़ जाए, हमने क्या पढ़ा था कि अगर प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगी, तो यहां तो सप्लाई बढ़ ही नहीं सकती, वो है ही एक दो चीज, इसलिए तो उसको रेयर बोला जा रहा है। तो रेयर आर्टिकल्स हमारे जो एक दो चीजें होती है, चाहे उनका प्राइस कितना ही बढ़ जाए, उनकी सप्लाई बढ़ ही नहीं सकती, क्योंकि वो है ही रेयर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं रेयर वाला भी केस क्लियर हुआ होगा। अब बात करते हैं बैकवर्ड कंट्रीज। बैकवर्ड कंट्रीज कुछ ऐसी कंट्रीज होती हैं जहां पर रिसोर्सेज इतने अवेलेबल नहीं होते, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, अपनी सप्लाई को बढ़ा ही नहीं सकते। अब चाहे प्राइस कितना भी बढ़ जाए, कितना भी ज्यादा हो जाए, तो वहां पर सप्लाई अगर बढ़ेगी नहीं तो वो किस तरीके से लॉ ऑफ सप्लाई हमारा वर्क करेगा, है ना। कंडीशन तो यही है कि अगर हमारी क्या होगी, प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ा देंगे, लेकिन हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी ही नहीं है, इतनी रिसोर्स ही अवेलेबल नहीं है, तो किस तरीके से हम सप्लाई को बढ़ा सकते हैं। यानी कि प्राइस कितना भी बढ़ जाए सप्लाई तो उतनी ही रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारा लॉ ऑफ सप्लाई वर्क नहीं करेगा। तो उम्मीद करता हूं आपको दोनों चीजें अच्छे से क्लियर हुई होगी। अगर आपको कुछ भी डाउट लगता है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू सो मच।